हाँ जी, good evening and welcome to study I Q I S. Study I Q I A S के ethics प्रैक्टिस सेशंस में आपका स्वागत है। मुझे उम्मीद है कि आप सब लोग जुड़ चुके होंगे मेरे साथ आज के सेशन में। Good evening, good evening Krisha, Amita, good evening Ashu, Ruchita, Komal Verma, okay think tank by Salim, ठीक है, good, good evening Anjali, Omkar ji, welcome, welcome to this session. चलिए, सो आज जो है ना भाई, आ, जैसे कि मैंने आपको पहले भी कहा था कि जो हमारे Current Affairs हैं वो काफ़ी ज़्यादा रोल निभाना शुरू कर चुके हैं हमारे, आ, ethics case study प्रैक्टिसेस में, एंड उसमें हमें exam में भी देखने को मिला। Good evening Satyanarayan. Now exam में जब हमें ये देखने को मिली गया कि भाई ethics के प्रैक्टिस सेशन से हमें फायदा हो रहा है, तो क्यों ना हम इन प्रैक्टिस सेशंस का और ज़्यादा फायदा उठाएं, क्यों ना हम अपने आप को और एफिशिएंट बनाएं और जो Current Affairs हैं उन्हीं से क्यों ना केस स्टडीज को बनाया जाए। आज की केस स्टडी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है और जो न्यूज आई है उससे मैं इसे रिलेट करूंगा, लेकिन न्यूज को ही केस स्टडी बना रहा हूं ऐसा नहीं है, ठीक है। अभी आपको मैं दिखाता हूं। चलिए, good evening Ani and Vibhu, good evening. चलिए शुरुआत करते हैं। Ankita, good evening, welcome. Now so सबसे पहले तो आप लोगों को मैं जैसे कि बता चुका हूं कि आपको पीपीटीज मैं कल भेज नहीं पाया, आज इसमें ट्रांसफर कर दूंगा, आपको इस ग्रुप पे भेज दूंगा। Good evening Shraddha and so आज यहां पर आपको पीपीटी भेज दूंगा। आपके क्वेश्चंस भी मुझे यहाँ पे मिल चुके हैं, उन क्वेश्चंस को मैं, अ, आपके सामने लेकर आऊंगा, कुछ ही जल्दी जल्दी ले आऊंगा उसको, ठीक है। दूसरी बात यह कि अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर ही रहे हो तो LIVE Batch ज्वाइन कर सकते हो, उसमें अच्छे से प्रिपरेशन आप कर सकते हो। थर्टीएथ सितंबर से हमारा रेगुलर मंडे टू फ्राइडे वाला Batch शुरू हो रहा है, शाम सुबह आठ बजे से क्लासेस रहेंगी एंड फर्स्ट अक्टूबर से क्या ग्यारह बजे सुबह एक वीकेंड Batch शुरू हो रहा है, आप उसे भी ज्वाइन करके फायदा उठा सकते हो। चलो फटाफट से, अब ये न्यूज आपने कल देखी है, है ना, ये न्यूज आप लोगों ने कल देख ही ली है। गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। चलिए, विक्रम कह रहे हैं कि आज स्मार्ट लग रहे हो, ये इंपॉर्टेंट इशू है, स्मार्ट लगने वाला, thank you and <laughs> taken, okay point well taken, ठीक है, thank you. चलिए आओ तान्या, गुड इवनिंग। नाउ जो ये न्यूज है आप लोगों ने देखी होगी, वायरल हो रही है, कहता है जी पंजाब सीएम जो है he was deplaned in Germany Frankfurt because it was it is believed, it is alleged, alleged का मतलब क्या कि ये आरोप लगाया जा रहा है कि वो ड्रंक थे and the flight crew did not want to take any risk, so they deplaned him. Now this is just an allegation, we are not quite sure, क्योंकि ना तो, uh, यहां पर, uh, uh, फ्रैंकफर्ट की जो फ्लाइट जो है लुफ्थांसा है, जो उन्होंने कंपनी का जो प्लेन था, एयरलाइन थी, उन्होंने कोई अपनी तरफ से इस पे सफाई दी है, और ना ही गवर्नमेंट भी इस चीज को एक्सेप्ट कर रही है, ना कि पंजाब गवर्नमेंट भी इसको एक्सेप्ट नहीं कर रही है। They are saying that it is just allegation. जो हमारे प्राइम, जो हमारे सीएम थे, he was not in a good health and that is why he was, you know, he himself decided not to go with the journey. But जो भी मामला है, ऑलराइट, जो भी मामला है, हमें इसमें जाना नहीं है। मैं ये नहीं कह रहा कि मान साहब ड्रंक थे या नहीं थे, हम नहीं जाते।
मैं इससे एक हिंट ले रहा हूं और वो हिंट ये है कि यार ये एक बहुत बड़ा इशू है, ग्लोबली बहुत बड़ा इशू है, कॉर्पोरेट में बहुत बड़ा इशू है और हमारे पॉलिटिकल वर्ल्ड में बहुत बड़ा इशू है कि कई सारे ऐसे पॉलिटिकल लीडर्स होते हैं जो कि जब पॉलिटिश-, पॉलिटिक्स में आने के बाद मंत्री तक बन जाते हैं तब भी वो अपनी एडिक्शन से बाहर नहीं आ पाते हैं। सो, ऐसे केस में अगर आप एक सिविल सर्वेंट हो और आप ये देखते हो कि आपका बॉस काफी ज्यादा एडिक्टेड है, ऑफिस में उसका बिहेवियर इफेक्ट हो रहा है, लोगों को इफेक्ट हो रहा है उसकी हालत से, तो आप क्या करोगे? ये आज की हमारी केस स्टडी रहेगी। बहुत ही इंपॉर्टेंट केस स्टडी है क्योंकि यहां पर जैसे कि मैं बात करता हूं अक्सर इमोशनल इंटेलिजेंस की, वो यहां पर कई लोग जो है ना भूल जाएंगे। सीधा यहां पर देखना, अभी मैं आपसे पूछूंगा तो कितना मजेदार सवाल आएंगे, ठीक है। हाँ, just allegations are there, alright. So हम कहीं पे भी नहीं कह रहे कि it is true, okay. So वो है। सर आ, जी आपका बर्थडे कब? बर्थडे अभी बहुत दूर है भाई, अभी उसके लिए वेट करते हैं, ठीक है। Sudhanshu good evening, Kartikeya welcome, Shanti ji good evening, Pranjul hi. Now so ये न्यूज से मैंने हिंट लिया और मैंने हिंट लेकर एक, एक, एक केस स्टडी आप लोगों के लिए बनाई, ठीक है। प्रिंस एंड तनवीर, हाँ ओके वेलकम तनवीर सिंह। नाउ क्या कहता है? कहता है कि you are a secretary to the minister of tourism in your state. आप सेक्रेटरी हो मिनिस्टर ऑफ टूरिज्म के, आप उसमें अपनी स्टेट के सेक्रेटरी हो, मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म के आप सेक्रेटरी हो, उनके साथ आप काम करते हो। Your political boss is very jolly kind of person. आपका जो मंत्री है, पॉलिटिकल बॉस कौन होता है? जो आपका मंत्री होता है डिपार्टमेंट का, वो जोली काइंड ऑफ पर्सन का मतलब क्या है कि वो हंसमुख है, बढ़िया है, अच्छा हंसता खेलता आदमी है। He takes keen interest in his work, अपने काम पे भी काफी ज्यादा ध्यान देने वाला है, अच्छा काम करता है, डेडिकेशन से काम करता है, जब करता है, जब करता है तब। But there is one big problem with him that he is an alcoholic person. अब वो शराबी आदमी है, शराबी मतलब क्या कि उसको टाइम का नहीं समझ आता कि कब पीनी है कब नहीं पीनी है, अल्कोहलिक है, एडिक्टेड है basically. His addiction, addiction is completely out of his control. उसकी जो एडिक्शन है उसके कंट्रोल से भी बाहर होती जा रही है, हो गई है। Many a times he come to his office in a drunk state. कई बार तो ऐसा पाया गया है कि भाई, भाई साहब जो है वो दारू पीकर ही ऑफिस में आ गए हैं। This causes a lot of annoyance to the office staff. अब क्योंकि वो इस तरह से ऑफिस में आ जाते हैं तो इस वजह से जो ऑफिस का स्टाफ है उसे भी काफी ज्यादा परेशानी होती है। It is observed that sometimes he start drinking even in the office with his close friends और पार्टी वर्कर्स। अब ये भी कई बार देखा गया है कि मंत्री साहब ऑफिस में बैठकर ही कई बार जो है ना शुरू कर देते हैं पीना अपने फ्रेंड्स के साथ या फिर अपने पार्टी वर्कर्स के साथ। ना specially female employees do not feel safe working in such kind of environment. तो सो नेचुरल है कि जो महिला कर्मचारी हैं वो इसको लेकर जो है सेफ फील नहीं करते हैं। It has also been observed that some individuals tried to exploit this addiction of the minister. अब ये खतरनाक पॉइंट आ गया भाई। खतरनाक पॉइंट क्या है कि भाई मंत्री जी दारू पीते हैं कोई बात नहीं, होता है, लेकिन वो ऑफिस में पीते हैं, गड़बड़ है। गड़बड़ उससे ज्यादा क्या हो गई कि उनकी इस कंडीशन को कुछ लोगों ने एक्सप्लॉइट करना शुरू कर दिया।
जब ये एक्सप्लॉयटेशन वाला पॉइंट आ जाता है ना, तब यहाँ पर दिक्कत आ जाती है। They bring him expensive alcoholic alcohol bottles and drink with him and get signs on the tenders for from him. अब प्रॉब्लम क्या हो गई, कोई बात नहीं नारायण, अ, नंदिनी। नाउ प्रॉब्लम क्या हो गई, प्रॉब्लम ये हो गई कि भाई कुछ वेस्टेड इंटरेस्ट वाले लोग आते हैं, बढ़िया महँगी दारू की बोतल्स उसके पास लेकर आते हैं मंत्री के पास, वो वहीं पे ऑफिस में पीते हैं और ऑफिस में पीने के बाद ना कई बार ऐसा देखा गया है कि मंत्री से फाइल पे साइन ले लेते हैं। ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। ऑलराइट, नाउ दूसरा, one day this minister even slapped a security personnel for some trivial reason in his state of drunkenness for which he had to apologize later. अब एक दिन ऐसा हुआ कि मंत्री ने दारू के नशे में अपने ही सिक्योरिटी पर्सोनल को थप्पड़ दे मारा, पर बाद में उसी के लिए उसे माफी भी मांगनी पड़ी थी। नाउ पर्सनल एम्बेरसमेंट हो गया। The situation became even worse when he reached in a public function in a drunken state. अब सिचुएशन और ज्यादा कब बिगड़ गई, जब एक बार मंत्री जी किसी पब्लिक इवेंट में नशे में होते हुए पहुँच गए, यानी कि एकदम ड्रंक थे, and he reached there in public. वहाँ पर आपको और उनकी सिक्योरिटी को काफी ज्यादा मशक्कत करनी पड़ी, काफी ज्यादा मेहनत करनी पड़ी उन्हें संभालने के लिए, उसे कंट्रोल करने के लिए। सो ये आपके लिए भी एम्बेरसमेंट हो गई, आपके डिपार्टमेंट के लिए भी एम्बेरसमेंट हो गई, मंत्री के लिए तो पर्सनल लेवल पे एम्बेरसमेंट है ही, गवर्नमेंट के लिए तो एम्बेरसमेंट है ही। ओके चलिए ना अब है क्या, It also came to your notice that he does not behave well with his family at, uh, time when he is in inebriated state. यानी कि जब वो नशे में होते हैं तो वो ऐसा पाया गया है कि वो अपने परिवार वालों के साथ भी अच्छा बिहेव नहीं करते हैं। इन सब प्रॉब्लम्स के साथ एक और बहुत ही बड़ी समस्या जुड़ गई, वो ये कि मैटर जो है वो हाईलाइट हो चुका है मीडिया में कई बार, और चीफ मिनिस्टर को भी पता है मंत्री के इस इशू के बारे में। जो चीफ मिनिस्टर है स्टेट का, यानी कि मंत्री का भी जो बॉस है, उसे भी पता है कि मंत्री जी जो है वो गड़बड़ करते हैं, but at the same time since he has strong hold over his area, क्योंकि इस मंत्री के जो एरिया से ये एमएलए चुनकर आए हैं उस एरिया के ऊपर इनका काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग होल्ड है और इनकी पॉकेट में कुछ एमएलए की लॉयल्टी है, यानी कि इनकी कुछ, अ, जो एमएलए हैं वो इनकी बात मानते हैं, इसलिए chief minister is not willing to take any action against him. अब चीफ मिनिस्टर को भी पता है, आप में से कई सारे स्टूडेंट्स ने यहाँ पर कहना था कि भाई हम चीफ मिनिस्टर के पास जाते हैं, आप में से कई सारे स्टूडेंट्स ने कहना था कि हम मीडिया को हाईलाइट कर देंगे, मीडिया को भी पता है, चीफ मिनिस्टर को भी पता है, सब कुछ है। अब यहाँ पर आपके पास ये ऑप्शन तो बचा ही नहीं है, है ना। नाउ इस सिचुएशन में क्या है कि what are the hazards of an alcoholic boss at work place. अब यहाँ पर पहला सवाल तो ये बनता है कि भाई एक अल्कोहलिक बॉस अगर आपके वर्क प्लेस में है तो उसके क्या-क्या नुकसान है, क्या-क्या वहाँ पर लोगों को प्रॉब्लम्स झेलनी पड़ती हैं।
दूसरा यहां पर what are the ethical issues faced by the minister in this situation. Minister के लिए क्या कोई एथिकली ये गलत है, एथिकली एंड मॉरली कुछ गलत है, तो अगर है तो कैसे गलत है, क्या क्या एथिकल इश्यूज है। डिलेमाज नहीं कहा मैंने, इश्यूज का है। डिलेमा और इशू में फर्क है, आप लोग इस चीज को समझकर चलिएगा। चलिए तीसरा क्या है, since you are his secretary and you have to face a lot of embarrassment because of him, how will you deal with him and try to get him out of this addiction. So आप इसके सेक्रेटरी हो मंत्री के, आप उनकी वजह से काफी एम्बेरसमेंट भी फील करते हो, डील करते हो। ऐसी सिचुएशन में आप इन मंत्री को किस तरह से हेल्प करोगे इस सिचुएशन से बाहर आने के लिए। हाँ, तो यहां पर शर्मा जी आ गए हैं, श्रद्धा ने भी लिखा है, Chandrakant good evening, now Preeti good evening. Now आप लोगों ने आंसर देने शुरू कर दिए। ओके, ये हिंदी में मैंने सेम केस स्टडी लिख दिया, ठीक है भाई। मैं पहले यहां पर एक आपको बता दूं, डिस्क्लेमर दे दूं कि मैं किसी पॉलिटिकल पार्टी के ऊपर तंज नहीं कस रहा हूं, मैं किसी पॉलिटिकल पार्टी का सपोर्ट नहीं कर रहा हूं, मैं मंत्री या चीफ मिनिस्टर पंजाब के ऊपर कोई यहां पर सपोर्ट नहीं कर रहा हूं या उनको अपोज नहीं कर रहा हूं। मेरे को एक केस स्टडी समझ आई, मुझे लगा कि यूपीएससी हिंट लेता है, जैसे कि इस बार मैंने देखा, और मेरा काम यही है कि आपको रेडी कर देना है कि कोई भी चीज एग्जाम में आ जाए, कोई और फॉर्म में भी आ सकती है ना, कोई और फॉर्म में भी आ सकती है, क्योंकि कॉर्पोरेट वर्ल्ड में हम काम करते हैं, हमें देखने को मिलता है कि भाई और भी कई सारी कंपनीज की ये इश्यूज हैं, और भी कई सारे you know यहां पर हमें देखने को मिलता है कि कॉर्पोरेट वर्ल्ड में ये बहुत बड़ा इशू है, जहां पर हम सुनते हैं कहानियां कि यार उनका बॉस ना काफी ज्यादा ड्रंक है और वो इस तरह से you know misbehave करता है पार्टीज में और ये सब। सो हमें सुनने को मिलती रहती हैं ये चीजें, तो मेरे को लगा कि ये एक तो बहुत बड़ा इशू है। ऑलराइट, सो तो इसलिए मैं ये केस स्टडी लेकर आया। ओके, सो कोई यहाँ पर वो मत लेना कि कैसे हाउ डेयर यू, मतलब कई बार होता है ना कि फोन में से ही मैं तो सर का कॉलर पकड़ लूंगा, ऐसा मेरा कोई अब वो नहीं है, ठीक है। कॉलर में इसलिए आज कॉलर वाली शर्ट भी नहीं डाल के आया। चलो आओ। So stakeholders, who all are the stakeholders, कौन कौन है यहाँ पे स्टेक होल्डर्स, मुझे फटाफट से बताओ कौन कौन है यहाँ पे स्टेक होल्डर्स, कौन है यहाँ पर स्टेक होल्डर्स, फटाफट से बताओ। हाँ <laughs> चलिए स्टेक होल्डर्स बताइए फटाफट से। सबसे पहला स्टेक होल्डर कौन है? हाँ, पब्लिक। सबसे पहला स्टेक होल्डर कौन है? Public at large. सबसे पहला स्टेक होल्डर कौन है? Public at large. दूसरा कौन है? Tourism minister. So yes, minister, minister हो गया। आ, और कौन हो गया? सीएम हो गया, सीएम हो गया। और बताइए। तो यहाँ पर कृषा ने कहा सीएम भी है, मीडिया भी है। ओके, सो माई सेल्फ, बीबू कह रहे हैं कि माई सेल्फ, ठीक है। सो मीडिया भी एक स्टेक होल्डर है, ठीक है। और बताओ फटाफट से। मिनिस्टर है, me as secretary, Ruchita yes, okay, humour is drunk, ठीक है। Now minister, CM, government, government yes, public, family, so government है, ठीक है, ठीक है। और कौन है? Family of the minister, family of the minister. और बताओ, family of the minister, work place people, so employees, yes employees, ठीक है। एम्प्लॉइज के साथ साथ और कौन है?
एम्प्लॉयज के साथ, ओके आओ, सत्यनारायण कह रहे हैं सेक्रेटरी, तो सेक्रेटरी, हाँ सेक्रेटरी तो माई सेल्फ हो गया है ना, सो सेक्रेटरी हो गया। और बताओ कॉम क्या हो गया अभी, सोसाइटी एट लार्ज है ना, तो वो पब्लिक मैंने लिखा, रुचिता पब्लिक लिखा मैंने। और कौन है, women employees, right, so employees में ही आ गया women employees, specially women employees लिख के आ सकते हैं, ठीक है। चलिए, सो, ये हमने स्टेक होल्डर्स आइडेंटिफाई कर लिया, आप लोगों ने बिल्कुल सही किए हैं। Public at large, state government, security of the country, ये एक अच्छा स्टेक होल्डर लगा क्योंकि स्टेक पे क्या है, सिक्योरिटी ऑफ द कंट्री है भाई। अगर मिनिस्टर यहाँ पर अपने नशे में कुछ भी ऐसी हरकत कर जाता है जो कि देश की सुरक्षा के लिए हानिकारक हो सकती है, तो वो एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। Security of the country is also a stake, right, so at stake. Minister himself तो है ही, I as secretary to the minister and other employees of the office, minister security team is also a stakeholder, क्योंकि मिनिस्टर की सिक्योरिटी टीम को मिनिस्टर ने एक को आ, मार दिया था थप्पड़ वगैरह, सो वो एंड मिनिस्टर की फैमिली, ये सारे के सारे हमारे इस केस में क्या है, स्टेक होल्डर्स हैं। Now what are the hazards of an alcoholic boss at work place? एक अल्कोहलिक बॉस के क्या हजार्ड्स हैं काम पर अगर आपको एक अल्कोहलिक बॉस मिलता है? अब यहां पर थोड़ा सा दिमाग लगाकर हम अच्छे से इसमें ब्रेनस्टॉर्मिंग करके आंसर लिखेंगे। Now please write down what are the hazards, क्या क्या यहां पर प्रॉब्लम्स हैं, what are the problems of a alcoholic boss, क्या क्या प्रॉब्लम्स हमें। So threat, threaten to the healthy work space, so threat to healthy work place, ठीक है, वर्क प्लेस को हेल्थ, हेल्दी वर्क प्लेस को थ्रेट है, ठीक है। होस्टाइल वर्क प्लेस एनवायरनमेंट, विभू ने भी वही लिखा, ठीक है। And uncomfortable environment to women and other workers, ठीक है। Productivity, yes, so productivity issue आ जाता है, ठीक है, प्रोडक्टिविटी इशू आ जाता है, ठीक है, प्रोडक्टिविटी बेसिकली डिक्रीज हो जाती है। Overall efficiency and effectiveness of the department, so yes effectiveness है ना, एफिशिएंसी तो प्रोडक्टिविटी में आ गया, इफेक्टिवनेस डिक्रीज हो जाता है। और बताओ फटाफट से, अनप्रोडक्टिविटी हो गया प्रांजुल, ठीक है। Lack of consistency in work, so no consistency, आज बॉस पता चले पीकर आ गया और आज काम ही नहीं हुआ, है ना, आज काम ही नहीं हुआ, क्यों भाई, आज भाई साहब पीकर आए हुए हैं। सो वुमेन, वुमेन सिक्योरिटी हो गया, यस, नेशनल सिक्योरिटी हो गया, illegal way of taking tender, so women security हो गया, वुमेन सिक्योरिटी, नेशनल सिक्योरिटी हो गया, और इलीगल, इलीगल का भी बिल्कुल अच्छा पॉइंट है यहाँ पर, ठीक है। सत्यनारायण कह रहे हैं can break employees and public trust, so trust टूटता है, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं Satyanarayan ji. Mental pressure, yes, so mental pressure हो गया। और क्या है, degradation of work environment, female employee security हो गया, women security, yes, good evening, good evening Suman ji, and यहाँ पर कुमकुम जी गुड इवनिंग। बैचलर क्या कह रहे हैं, थैंक यू, ओके चलो आओ फटाफट। So wrong precedent at work, yes, wrong precedent हो गया। और बताओ, रॉन्ग मैसेज टू पब्लिक हो गया, फैमिली मेंटल प्रेशर, करप्शन हो गया, yes sir, corruption is a good option. और क्या है, मेंटल प्रेशर तो है ही शर्मा जी, और क्या है, चलिए नाउ आओ प्लीज।
ये सारे के सारे आप लोगों ने यहाँ पर आइडेंटिफाई किए, इनको आप पढ़ भी लेना, ये जो केस स्टडी मैं आपको भेजूंगा इसको पढ़ भी लेना अच्छे से। ऑलराइट, ये सारे के सारे जो है ना, आ, हमारे हजार्ड्स बनते हैं। कौन से कौन से? हरासमेंट टू दी एम्प्लॉयज, जो बेसिकली कोई भी एम्प्लॉय है, चाहे वो मेल है चाहे फीमेल है, सभी को हरासमेंट होती है। Threat and reputation to the growth and, uh, threat to the reputation and growth of the organization. So ये एक अच्छा यहाँ पर थ्रेट एंड रेपुटेशन वाला जो पॉइंट लिखा मेरे को, मैं आपके लिए लेकर आया। उसके बाद क्या है, in some cases it may even become existential threat to the organization itself. So एक जगह पर कोई, कई सारे हम, हम ऐसे केसेस देखते भी हैं ना, आपने अपने गली मोहल्ले में अपने परिवार में भी सुना होगा कि वो हमारा जो दूर का, अ, दोस्त था या रिश्तेदार था बहुत अच्छा था, जब वो उसको दारू पीने की लत लग गई तो उसका बिजनेस भी फेल हो गया और सारा कुछ उसने खो दिया दारू में, है ना। सो एडिक्शन में ये सब होता है, इट इज ट्रू। एंड वो एग्जिस्टेंशियल क्राइसिस भी आ जाता है ऑर्गेनाइजेशन। आपसे पूछा क्या गया, सवाल क्या पूछा गया है, at work place hazards of an alcoholic boss. तो आपको ये नहीं कहा गया कि मंत्री के क्या यहाँ पर हजार्ड्स हैं, आपसे एक जनरल क्वेश्चन पूछा गया है कि कोई भी वर्क प्लेस हो सकता है, वो प्राइवेट भी हो सकता है, वो पब्लिक वर्क प्लेस भी हो सकता है, है ना। सो ये सारे वर्क प्लेस में आपको बताना है। तो existential crisis is again a possibility. Physical aggression against the employees, clients और द बिजनेस, राइट। सो और द विजिटर। सो कोई भी आपका क्लाइंट है, आपका विजिटर है या फिर आपका ऑफिस का एम्प्लॉय है, उसके खिलाफ फिजिकल अग्रेशन का भी हमें केसेस देखने को मिलते हैं। प्रॉपर्टी डैमेज का भी केस हमें देखने को मिलता है। डिसरिगार्ड फॉर बाउंड्रीज, ये सबसे बड़ा इशू आ जाता है। डिसरिगार्ड फॉर बाउंड्रीज, एक मिनिस्टर या एक बॉस अपने लिमिट्स भूल जाता है। प्रोफेशनल होने की बजाय जब वो एडिक्टेड होता है, जब वो ड्रंक होता है, तो वो प्रोफेशनल की बजाय पर्सनल हो जाता है। तो उसमें चाहे विमेन सेफ्टी का इशू हो, चाहे आप उसमें गाली गलोच लगा लो, या फिर उसमें आपको कुछ भी यहाँ पर है ना हरासमेंट कह लो, हर तरह के यहाँ पर बिहेवियर फिर दिखना शुरू हो जाता है। लैक ऑफ कोऑर्डिनेशन, जैसे आप लोगों ने बताया था कि lack of coordination, being not showing up. अब ये भी कई बार होता है कि मंत्री जी आने वाले हैं, आने वाले हैं, आने वाले हैं, आए नहीं, आए नहीं, दो ब-, अरे आ ही नहीं रहे। क्यों? क्योंकि मंत्री जी आज है ना थोड़ा सा मूड में नहीं थे। सो बेसिकली क्या है, नॉट शोइंग अप, ये भी एक बड़ा इशू बन जाता है। And poor decision making, so poor decision making की वजह से ही इनएफेक्टिवनेस या इनएफिशिएंसी जैसी बातें आती हैं। Now unintentional injuries to one self, तो क्या होता है ना कि जब बॉस खुद क्योंकि आउट ऑफ माइंड होता है तो वो खुद को भी इंजरीज देते रहते हैं। इसके अलावा आप लोगों ने कहा कि करप्शन है ना, वो भी एक पॉइंट बनता है। आपने कहा कि यहाँ पर इलीगल होता है, वो भी एक पॉइंट बनता है, राइट। सो ये सारे पॉइंट बनते हैं, ये आपने इसको नोट कर लिया होगा ना। Alcohol makes a man forget himself and while its effect last he becomes utterly incapable. Yes, so that is true. Now ये हिंदी में मैंने लिख दिया, इसको आप पढ़ लेना। आप फटाफट से आओ, what are the ethical issues faced by the minister in this situation. क्या क्या एथिकल इश्यूज आपको लग रहे हैं कि मिनिस्टर के सामने है इस पूरी सिचुएशन में जहां पर वो एडिक्टेड है।
मिनिस्टर है, एडिक्टेड है, आप उसके सेक्रेटरी हो, उसकी वजह से माहौल खराब हो रहा है, वो दारू के नशे में टेंडर पास कर दे रहा है, ऐसे में what are the ethical issues in front of the minister, आपको ये बताना है। क्या क्या ethical issues he is facing, क्या क्या एथिकल कंसिडरेशंस होनी चाहिए थी जो कि वो कंसीडर नहीं कर रहा। इश्यूज पूछा है, डिलेमा नहीं पूछा, एथिकल इश्यूज पूछा है, तो उसके अकॉर्डिंग आंसर आना चाहिए। फटाफट से बताइए। He is not able to control his habit, so ठीक है, नो सेल्फ कंट्रोल, ठीक है, ओके, और बताओ, नो सेल्फ कंट्रोल, ओके, और बताइए फटाफट से। सेल्फ इंटरेस्ट वर्सेस क्या हुआ, lack of accountability, yes, so no accountability, no accountability. और बताओ, accountability towards the staff and society at large, ठीक है विभू। उसके अलावा बताइए फटाफट से, लैक ऑफ सेल्फ कंट्रोल है ना, वो हमने लिखा, unprofessional, yes, so unprofessional, unprofessional. और बताइए फटाफट से, अनप्रोफेशनल के अलावा और बताइए फटाफट से। शर्मा जी कह रहे हैं lack of emotional intelligence, so yes, lack of emotional intelligence. और बताओ फटाफट से, लैक ऑफ इमोशनल इंटेलिजेंस के बाद lack of productivity, yes, so productivity का इशू आ गया। और बताइए, self respect from people, it's his choice. Aditya कह रहे हैं कि my choice, okay, no please understand Aditya, जब आप पब्लिक ऑफिस में हो तो आप पब्लिक की प्रॉपर्टी बन जाते हो, इस चीज को समझ कर चलना। Damage to national security, yes, so national interest at stake, national interest at stake. और बताओ, unable to lead, okay, yes, so lead नहीं कर पाते हैं, लीडरशिप का क्राइसिस आ जाता है, लीडरशिप क्राइसिस आ जाता है, ठीक है। और बताओ, लैक ऑफ रिस्पॉन्सिबल, तो irresponsible, right, so irresponsible behaviour, ठीक है। दूसरा यहां पर शर्मा जी ने कहा कि not dedicated towards service, so dereliction of duty हो गया है ना, डीरिलेक्शन ऑफ ड्यूटी हो गया, ठीक है। और बताओ फटाफट से क्या इश्यूज आ रहे हैं। Women security at risk, so disregard for women security, harm, okay. और क्या है, not able to provide security to office female workers, है ना, ना ऑफिस फीमेल वर्कर्स को आप सिक्योरिटी नहीं दे पाते हो। और बताइए, फेलियर टुवर्ड्स द सर्विस, ठीक है, रॉन्ग प्रेसिडेंट। चलिए आओ फटाफट से देख लेते हैं ना। सबसे पहले इसमें क्या क्या एथिकल इश्यूज मुझे समझ आए। आप कॉम्प्रोमाइज कर रहे हो security and interest of the state and its people. जब आप इस तरह से इररिस्पॉन्सिबली, एक मिनिस्टर के एथिकल इश्यूज की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं, तो जब आप यहाँ पर इतने बड़ी पोस्ट पे पहुंचकर इस तरह से बिहेव करते हो तो आप यहाँ पर अपने सिक्योरिटी और अपने इंटरेस्ट ऑफ द पीपल को यहाँ पे कॉम्प्रोमाइज कर रहे हो। दूसरा क्या है, डीरिलेक्शन ऑफ हिज ड्यूटी, जो कि आपने अभी बताया। तीसरा क्या है, tarnishing the reputation of the government and the system as a whole. So आप गवर्नमेंट की रेपुटेशन को भी टार्निश कर रहे हो, सिस्टम के रेपुटेशन को भी आप टार्निश कर रहे हो। Irresponsible behaviour, lack of probity, ये भी एक बहुत बड़ा इशू है कि आपके अंदर प्रोबिटी नहीं है, ओके। एंड तीसरा क्या है, lack of self control. Probity क्यों नहीं है? क्योंकि जब आप मंत्री बने थे, उससे पहले जब आप एमएलए बने थे, आपने कितने वादे किए थे।
कि हम बहुत ही अच्छे तरीके से लीड करेंगे, हम तो बेस्ट लीडर बन के दिखाएंगे, हम तो सेवा करेंगे, हम तो इररिस्पॉन्सिबली सेवा करेंगे, ये करेंगे वो करेंगे, वो सारी की सारी बातें जो है ना वो फिर हवा हो जाती हैं जब आप में ऐसा हमें देखने को मिल रहा है। सो लैक ऑफ प्रॉबिटी, और क्या है, lack of self control, selfish हो गए आप, अपने सेल्फ इंटरेस्ट, अपनी एडिक्शन को आपने ऊपर रखा और जो पब्लिक की सेवा करनी थी, जो पब्लिक का काम करना था, उसे आपने साइडलाइन कर दिया। इनएफेक्टिव एंड इनएफिशिएंट, जो यहां पर मानिक ने बताया था। Injustice to the people of the state and his own department. So injustice is the important work here. आपने ना तो खुद से न्याय किया, अपने डिपार्टमेंट से न्याय नहीं किया, अपने लोगों से न्याय नहीं किया, ये हो गया। और लैक ऑफ लीडरशिप क्वालिटीज, तो ये भी यहां पर क्या हो गया, एक एथिकल इशू हो गया। ये सारे के सारे एथिकल इश्यूज जो है किसके द्वारा फेस किए जा रहे हैं, मंत्री के द्वारा। But he is taking alcohol on duty, yes, so वो हमने यहां पे लिखा, yes, so that is the issue right now. इसके अलावा हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, since you are his secretary, अब आखिरी क्वेश्चन पे आ गए हैं भाई हम, कि आप क्योंकि मंत्री के सेक्रेटरी हो, आप यहां पर उसकी मदद कैसे करोगे, ये मेन मुद्दा है। अब आप मुझे बताओ कि यहां पर क्या करोगे। यहां पर मैं इंटरेस्टिंग आंसर्स की उम्मीद करता हूं। आप यहां पर मंत्री के सेक्रेटरी हो, how will you deal with him and try to get him out of his addiction. आप उसके मंत्री के, उस मंत्री के सेक्रेटरी हो, आप यहां पर इनसे कैसे डील करोगे और किस तरह से इनकी मदद करोगे to get out of addiction, है ना, ये आपका यहां पे मेन मुद्दा है। क्या यहां पर आपका आंसर होना चाहिए, that is what I am waiting for. Points में लिखना शुरू करो, फटाफट से पॉइंट्स में इसे बताना चाहिए। Make him aware about his duty. So Sharma ji ने कहा कि अवेयर करेंगे, ठीक है, make him aware about his duty, तो यहां पर ये आया पॉइंट। और बताइए, employ assistant employ assistance programme जो है ना वो अमेरिका की बात कर रहे हो आप, यहां पर नहीं है वो as such as employ assistance programme जो आप वो अमेरिका की बात कर रहे हो मानिक ना। Sir can we suggest him for some medical way to get out of addiction? Of course. So de addiction के लिए आप सजेस्ट करो, डी एडिक्शन कैंप के लिए आप सजेस्ट करो। ओके, बिबू कह रहे हैं कि try to persuade by hyphening the impediments and possible optimistic outcome से फिर रेक्टिफाइड, ठीक है, ओके, सो वो that is persuasion skill. Record his behaviour and show him the footage. Okay, so Ankita ने अच्छा कहा कि इसकी रिकॉर्डिंग करो पहले तो। <laughs> गुड, इसकी रिकॉर्डिंग करो, उसके बाद इसको दिखाओ कि देख भाई तू कैसा लग रहा था, हंसो उसके ऊपर। हाँ। <laughs> राजदूत कह रहे हैं कि will advise him to drink outside the working hours, ठीक है, एडवाइस करेंगे, बट शराबी सुनेगा क्या? रुचिता कह रही हैं कि wrong things done while he is drunk, ठीक है, तो रिहेबिलिटेशन, या विकास जी कह रहे हैं कि रिहेबिलिटेशन, अगेन डी एडिक्शन या रिहेबिलिटेशन, ठीक है। Suggest the fast how alcohol is injurious to health. ठीक है, कौन सुनता है? मतलब आप बताते तो हो, सजेस्ट करते हो किस तरह कि यार मत पिया करो, वो तो दारू की बोतल के ऊपर भी लिखा होता है, सुनता है क्या? Suggest him to visit Vipassana. Okay, so कोई भी स्पिरिचुअल प्रोग्राम के लिए आप उसे भेज सकते हो, सजेस्ट कर सकते हो, स्पिरिचुअल प्रोग्राम के लिए आप उसे सजेस्ट कर सकते हो। Talk to the minister at least not drunk at office. Okay, so Pranjul ने कहा कि उसे इतना तो समझा दो कि भाई यहाँ पे मत पिया कर। Identify in which kind of situation is the minister attracted towards. Satyanarayan <laughs> Satyanarayan कह रहे हैं कि भाई आइडेंटिफाई द हॉटस्पॉट्स। <laughs> ठीक है, सत्यनारायण कह रहे हैं कि हॉटस्पॉट्स आइडेंटिफाई कर लो, क्या चीज है जो इसको खींचती है। कुछ नहीं होता। <laughs> ठीक है, वो कहने की बात है, पर्सनल है। Okay, good evening, good evening ना, नहीं सुनता, नहीं सुनता भाई। शोइंग एम्पैथी तो that is there, rehabilitation है ना, विकास की भी बात लिखो भाई, रिहेबिलिटेशन, यस विकास जी, ठीक है। नाउ क्या इतना ही करेंगे क्या? क्या ये सोल्यूशन है? Is it the only solution? हाँ, that is the you know that is आम जनता वाला नहीं बात करनी है हमें, मल्टी प्रोंग्ड अप्रोच लेकर चलनी है। Okay, try to limit his interaction and action while he is drunk, yes that is good approach. Practice pranayama, वो हम सलाह दे देंगे कि प्राणायाम करो, वार्निंग पढ़ो, ये करो वो करो, ठीक है। Staff orientation and collective efforts to maintain reputation of the, yes that is Bibhu one of the good options. Good evening Shyam Babu. चलिए नाउ फटाफट से हम देख लेते हैं कि हमारी अप्रोच क्या रहेगी, क्योंकि मैं यहाँ पर पहले इंट्रोडक्शन, अप्रोच में भी पहले इंट्रोडक्शन क्या रहेगी, क्योंकि मैं यहाँ पर क्या हूँ, सेक्रेटरी हूँ, and you have to face a lot of embarrassment, तो यहाँ पर मेरी क्या अप्रोच रहेगी। मैंने यहाँ पे लिखा कि alcoholism is defined as a chronic disease medically. तो यहाँ पर आप अगर इसको मेडिकली अगर आप इसको देखेंगे तो मेडिकली इससे एक डिजीज के रूप में आइडेंटिफाई किया गया। ऑलराइट, सो एक डिजीज, एक डिजीज अगर किसी बंदे को हो, एक व्यक्ति अगर बीमार हो, तो आपको उसके लिए सिंपैथी दिखानी पड़ती है, है ना। So it is defined as a disease medically, so we need to be patient. So आपको यहाँ पर बता दिया कि मेरे को किस तरह से अप्रोच करना होगा, मुझे पहले नंबर पे पेशेंट रहना होगा, एंड दूसरा we have to be compassionate towards the victim of this disease. हमने अगर एक अल्कोहलिक बंदा है, क्योंकि हमने इसे एक मेडिकली अगर देखते हैं तो डिजीज है, डिजीज अगर आप सॉल्व करना चाहते हो प्रॉब्लम, आपको कंपैशनेट होना होगा, आपको पेशेंट होना होगा। ना in the given situation I need to play leadership role. आपको यहाँ पे लीडरशिप लेनी होगी क्योंकि सेकंड इन कमांड आप ही हो, नंबर पहले नंबर पे मिनिस्टर है, दूसरे नंबर पे आप ही हो ऑर्गेनाइजेशन के लीडर। सो आपको लीडरशिप रोल लेना होगा and have to be patient and optimistic. तो ये भी एक मैंने यहाँ पर क्वालिटी लिख दी कि मेरे को यहाँ पर चार क्वालिटीज रिफ्लेक्ट करनी होगी, patience, optimism, leadership and at the same time compassion. जब ये इंट्रोडक्शन हो गया तो हमारा यहाँ पर रास्ता खुल गया। उसके बाद मैंने टू फोल्ड रिस्पॉन्सिबिलिटी अपने ऊपर ली या फिर टू प्रोंग्ड अप्रोच यहां पर अपनाई। वो टू प्रोंग्ड अप्रोच मैंने क्या ली, चलिए देख लेते हैं।
नाउ सबसे पहले तो मुझे ऑफिस की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी होगी, यानी कि ऑफिस में सब सही तरीके से चले इसको इंश्योर करना होगा, मैनेज करना होगा office well and ensuring that the drunkenness of my political boss is not misused by the vested interest and it does not become threat to the security of the state. Again please understand one thing, आप भी उसी पर्पस के लिए हो वहां पर जिसके लिए मिनिस्टर भी है। सो आप दोनों का पर्पस एक ही है कि आपका ऑफिस अच्छे से काम करे, आपका डिपार्टमेंट अच्छे से काम करे, डिपार्टमेंट का कोई मिसयूज ना कर ले। सो, सबसे पहले आपका भी वही रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी आपकी भी कि आप ये इंश्योर कर दो कि आपका ऑफिस अच्छे से चलता रहे, आपके एम्प्लॉइज आपके साथ हों और आपके बॉस को कोई मिसयूज ना कर पाए। अब इसमें क्या-क्या स्टेप्स लेंगे अभी मैं आपको बताऊंगा। दूसरी आपकी जो इसमें रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो ये, I need to help my boss leave his addiction and bring him back to normalcy. So दूसरी जो आपने पर्सनल लेवल पर रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी है वो ये कि आप अपने बॉस को नॉर्मल कंडीशन में लाने में मदद करो। सो, यहाँ पे टू फोल्ड आपने ये जो पॉइंट्स लिखे हैं ना, ये हमारे सिर्फ सेकंड आंसर को, अ, मैच कर रहे हैं, इसमें सारे नंबर आपको एग्जामिनर नहीं देगा। आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफिस की तरफ भी है, उसको भी लेकर चलना है। ऑलराइट, चलिए ना ऑफिस के लिए आप क्या करोगे, ऑफिस में सब सही चले उसके लिए आप क्या करोगे, है ना। आप इंस्पिरेशनल बुक्स वगैरह ये जो है ना वो, वो सिर्फ, सिर्फ वहां पर काम करेंगे सेकंड केस में। फर्स्ट केस के लिए है ना, फर्स्ट ऑफ ऑल आप अपने चीफ सेक्रेटरी से बात करो। Chief secretary senior most IAS officer है स्टेट का। चीफ सेक्रेटरी के साथ साथ आप दूसरे सीनियर आईएएस ऑफिसर से बात करो, उनसे सलाह लो। एट द सेम टाइम आप चीफ मिनिस्टर से भी बात करो, ताकि ये तीनों लोग आपके कॉन्फिडेंस में रहें जब आप इस मुद्दे पर काम कर रहे हो। क्योंकि कल को आपके ऊपर सबसे जो बड़ा ब्लेम आएगा वो आएगा इनसबॉर्डिनेशन का, कि सॉरी कि, कि किस तरह से आप मिनिस्टर के ऑर्डर्स को खुद देख रहे हो, किस तरह से आप मिनिस्टर को ओवरशैडो करने की कोशिश कर रहे हो। क्योंकि जब आप ऑफिस मैनेजमेंट करोगे कहीं ना कहीं मिनिस्टर हो सकता है थोड़ा सा साइडलाइन हो जाए। सो ऐसे में सबसे पहले आपको यहाँ पर, अ, जो रिक्वायर्ड सपोर्ट है वो लेनी चाहिए। और वो किसकी सपोर्ट रिक्वायर्ड है? चीफ मिनिस्टर, जो बाकी के सीनियर आईएएस ऑफिसर्स हैं और जो चीफ मिनिस्टर हैं। अगर ये तीनों की सपोर्ट आपको मिल जाती है, खास करके chief secretary and chief minister की सपोर्ट मिल गई, तो आपका आधा काम तो यही हो गया। दूसरा, आप अपने एम्प्लॉइज से बात करो। अगेन आप अकेले कुछ नहीं कर पाओगे, you have to work in a team. आपकी टीम ही है जो यहां पर सिचुएशन को हल कर पाएगी। So you have to talk to your employees of the office. अपने ऑफिस के एम्प्लॉइज से बात करो and take them in confidence. उन्हें कॉन्फिडेंस में लो, उन्हें ये समझाओ कि भाई देखो मंत्री जैसा है है, हम सब जानते हैं, हम ये भी जानते हैं कि मंत्री को मिसयूज किया जाता है उनकी इन हैबिट की वजह से। ऐसे में हमें एज अ टीम काम करना है, ऐसे में हमें अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज को समझना है और हमें एक्स्ट्रा एफर्ट्स डालने हैं कि हमारे ऑफिस का नाम बदनाम ना हो और हमारा जो काम है वो बेस्ट और एफिशिएंट वे में हो। सो, आपको अपनी टीम को कंट्रोल में लेना है, कॉन्फिडेंस में लेना है एंड उनकी सपोर्ट लेनी है फॉर दिस कॉज।
दूसरा, minimise the scope for discretion. अब मंत्री के पास अगर कोई बंदा आ रहा है, उनसे फाइल पे साइन करवा रहा है, क्यों? क्योंकि यहां पर डिस्क्रिशन का स्कोप बचा हुआ है। आप यहां पर मिनिमाइज कीजिए स्कोप फॉर डिस्क्रिशन। आप यहां पर ई टेक्नोलॉजी का, यानी कि टेक्नोलॉजी का यहां पर यहां पर वो ले सकते हो, सहारा ले सकते हो, एंड ये इंश्योर कर सकते हो कि जितने भी टेंडर्स हैं these are released through digital medium. So आपको यहां पर जो प्रॉब्लम बताई गई कि लोग आकर उनसे फाइल पे, टेंडर वाली फाइल पे साइन करवा लेते हैं, तो ये इंश्योर कर दो ना कि जितने भी टेंडर्स होंगे डिजिटली ही उसकी बिडिंग आएगी, डिजिटली ही उन्हें रिलीज किया जाएगा। साथ ही में आप यहां पर उसे ट्रांसपेरेंसी भी उसमें लेकर आ पा रहे हो उसके वजह से, है ना। अगर आपसे मंत्री पूछता भी है कि भाई इस बंदे का टेंडर साइन कर दो या इस बंदे की फाइल पास कर दो, तो आप उसमें अपनी इनएबिलिटी जाहिर कर पाओगे कि सर सारा का सारा काम ही डिजिटल है, मेरे हाथ में है ही नहीं, इनको अपनी फाइल वहां पे भेजनी पड़ेगी, सारा ट्रांसपेरेंट वे में काम होगा। अगर वहां पर इनकी फाइल ऑनलाइन आती है, बाकियों के डोमेन में आती है, पब्लिक डोमेन में आती है, उसके बाद ही आप और मैं उस पर साइन कर पाएंगे, अदरवाइज हमारे हाथ में नहीं। सो, मंत्री को सबसे पहले तो ये कर दो, ऑलराइट। जब आप मंत्री की डिस्क्रिशन को कम कर दोगे, जो आधे लोग उनके पास महंगी महंगी शराब की बॉटल्स लेकर आते हैं वो वैसे ही कम हो जाएंगे ना। इसको करने के बाद आपको क्या करना है, since minister is a public personality, क्योंकि मिनिस्टर एक पब्लिक पर्सनैलिटी है, यस जैम पोर्टल की हम बात कर रहे हैं। Now since minister is a public personality, public personality होने के नाते पब्लिक प्रॉपर्टी भी बन जाता है। एक मंत्री जब बन जाता है तो आप अपने सेल्फ नहीं रह जाते, आप more of a public property होते हो, एंड इसलिए आपकी सिक्योरिटी जो है वो स्टेट की जिम्मेवारी होती है, है ना। अब ऐसे में आप सिक्योरिटी सुपरवाइजर से बात कर सकते हो, उससे कोऑपरेशन ले सकते हो, उनसे आप मदद लो कि भाई कोई भी ऐसा मिसक्रिएंट जो हमें लगता है कि स्टेट सीएम या मिनिस्टर की सिक्योरिटी के लिए खतरा हो सकता है, उसे आप ऑफिस में आने से मना करोगे। आप चाहे वो उसका दोस्त हो, चाहे उसका कोई वो कोई मर्जी हो, अगर अगर सिक्योरिटी पेट्रोल को लगता है या सिक्योरिटी टीम को लगता है कि वो मंत्री की सिक्योरिटी के लिए खतरा हो सकता है, तो सिक्योरिटी पर्सोनल उसमें स्टेप उठा सकते हैं। सिक्योरिटी पर्सोनल अगर उसे आने भी दे रहे हैं तो उसे ये कह देंगे कि अंदर कुछ नहीं लेके जाओगे, ना तो बॉटल लेके जाओगे, ना ही चक्कू होगा, ना ही कोई आपके पास पिस्टल होनी चाहिए, ना ही कोई माचिस की डिब्बी तक नहीं होनी चाहिए। सो बेसिकली उससे क्या होगा कि उसके पास मिनिस्टर के पास जो लोग आ रहे हैं वो यहाँ पर ऑफिस में तो एटलीस्ट मिनिस्टर के पास खुलेआम नहीं लेकर आ पाएंगे अपनी बॉटल्स वगैरह। नाउ सो एक ये हो गया। दूसरा, for all important decisions send him files only when he is in a sober state of mind. तो आप यहां पर एक और कदम उठा सकते हो कि जो मिनिस्टर के पास फाइल्स या जो मिनिस्टर के डिसीजंस आपको चाहिए वो केवल और केवल तभी उनसे लो जब वो सोबर स्टेट ऑफ माइंड में है। तीसरा, since alcohol affects one's memory, अब आपने अपने एम्प्लॉइज को भी यहां पर सेव करना है क्योंकि अल्कोहल वंस मेमोरी को इफेक्ट करती है। एक जो शराबी होता है वो भूल जाता है कि उसने कोई बात कही थी या कुछ हुआ था।
ऐसे में आप जो भी मिनिस्टर से काम ले रहे हो वो आपको क्या करना होगा, रिटर्न में ऑर्डर्स लेने होंगे, रिटर्न में मिनिस्टर से सारी वार्तालाप करनी होगी। और आपके स्टाफ को भी ये इंश्योर करो कि आपका स्टाफ भी जो भी मिनिस्टर से ऑर्डर ले रहा है, जो भी मिनिस्टर से बातचीत कर रहा है, वो सारी रिटर्न में होनी चाहिए, ताकि कल को आपकी टीम के लिए भी ये प्रॉब्लमेटिक ना हो जाए। ना <clears throat> दूसरा, while doing this whole exercise I would keep chief secretary of the state in loop. So ये एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि भाई शुरुआत भी चीफ सेक्रेटरी से की एंड एंड में भी आप ये लिख के आओ कि ये सारी एक्सरसाइज करते हुए मैं चीफ सेक्रेटरी को लूप में रखूंगा। यहाँ पे विकास ने कहा कि सर आप कैसे पता लगाओगे कि वो सोबर है। नाउ मैंने क्या कहा कि भाई कई बार वो मिनिस्टर आता है दारू पीकर, कई बार वो मिनिस्टर ऑफिस में ही दारू पीना शुरू कर देता है। ऐसे में जब वो मिनिस्टर दारू पी के आ रहा है तो पता लग रहा है कि वो लड़खड़ा रहा है, उससे स्मेल आ रही है, है ना, तो इस चीज से पता लग जाता है, ये इसमें कोई बड़ा इशू नहीं है, ठीक है ना। ये तो हो गया एक फ्रंट। दूसरा फ्रंट क्या है, for helping him come out of his addiction. So ये पर्सनल फ्रंट पे अब कैसे का-, काम करेंगे, है ना। नाउ पर्सनल फ्रंट पे कैसे काम करेंगे, again this will require team effort. यहां पर भी टीम एफर्ट की रिक्वायरमेंट होगी। कैसे? First of all identify the persons whom he listens to the most and seek their help. अब कई सारे ऐसे क्लोज फ्रेंड्स होते हैं जिनको सबसे ज्यादा मिनिस्टर या कोई भी बंदा होता है अपनी लाइफ में, आपकी लाइफ में भी एक बंदा होगा जिसको आप सबसे ज्यादा सुनते हो, है ना, आप कोई भी प्रॉब्लम आती है तो वहां पर जाते हो, उससे सुनते हो, ठीक है। सो ऐसे लोगों को आप आइडेंटिफाई करो जो मिनिस्टर के सबसे ज्यादा क्लोज हैं और उनकी हेल्प लो। मिनिस्टर की फैमिली को बताओ कि भाई मिनिस्टर का ऑफिस में काम बिगड़ता जा रहा है, इससे इनकी पब्लिक लाइफ पे भी ख-, अ, असर पड़ रहा है, तो मिनिस्टर की फैमिली अगर उसमें कुछ कर सकती है तो उनकी सपोर्ट लो। साथ ही में आप मिनिस्टर को यहां पर इंस्पायर कर सकते हो कि पर्सनली, अगेन यहां पर मैंने बहुत ही एक अच्छी लाइन यहां पे लिखने की कोशिश की है। मैंने क्या लिखा, that one can not reason with an active alcoholic, so I will have to find the right opportunity and will talk to minister personally and how people perceived him and how their reputation is becoming you know worse. So यहाँ पर आप मिनिस्टर्स को, अ, परसुएड करोगे। अ, जब हम एटीट्यूड का टॉपिक पढ़ते हैं ना, उसमें परसुएशन पढ़ते हैं, तो यहाँ पर अब आपको ये देखना है कि मिनिस्टर का मूड कैसा है, एक दिन वो देखकर और मिनिस्टर से पर्सनल लेवल पे बात करो। मिनिस्टर को ये कहो कि सर आप जब नए नए आए थे तो आप बहुत ही अच्छा आपका छवि बनी थी, लोग आपसे इंस्पायर होते थे, लेकिन क्योंकि आपकी ये हैबिट की वजह से लोगों को थोड़ा सा आपसे यहाँ पे ना जो लगाव था वो कम होता जा रहा है, आपकी परसेप्शन बिगड़ती जा रही है। अब ये एक पॉलिटिकल आदमी के लिए परसेप्शन बहुत बड़ा खेल होता है, राइट। सो अगर ये यहाँ पर हमने बताया तो यहाँ पर हो सकता है कि मिनिस्टर उसको माने एंड उसके बाद आप इसे कन्विंस करो कि डी एडिक्शन कैंप, जैसे कि यहाँ पर विकास ने कहा था रिहेबिलिटेशन सेंटर, उसके लिए आप उसे कन्विंस कर सकते हो। मैंने यहाँ पे लिखा ऑलबिट सीरियस, ऑलबिट डिस्क्रीटली, यानी कि अगर हम उसे कह रहे हैं ना कि भाई तू डी एडिक्शन कैंप में चला, वो नहीं जाएगा। लेकिन अगर हम उसे कह रहे हैं कि boss de addiction camp discreetly, yes वो कंसिडर कर सकते। डिस्क्रीटली क्यों? क्योंकि पब्लिक लाइफ में अगर उसने यहाँ पर अब डी एडिक्शन कैंप में गया, पब्लिक में मैटर आ गया, उसकी रेपुटेशन खत्म हो जाएगी या उसको ऐसा लगेगा कि मेरी रेपुटेशन खत्म हो जाएगी। अदरवाइज मैं मानता हूं कि रेपुटेशन बढ़ेगी, लेकिन अगर वो ऐसा करता है, उसे ऐसा लग रहा होगा कि मेरी रेपुटेशन खत्म हो जाएगी, तो मैंने ये भी ऑप्शन दे दिया कि भाई डिस्क्रीटली चला जाओ ना, है ना, like that. Now will suggest all the women office, uh, officials in my office to have minimum interaction with minister for the time being, but this should not mean that they should act weirdly with the minister. So यहाँ पर मैं अपनी जो फीमेल एम्प्लॉइज हैं उन्हें भी बोल दूंगा कि भाई जब तक मिनिस्टर की हालत सुधर नहीं जाती है तब तक आप उससे मिनिमम इंटरेक्शन रखो, जो भी इंटरेक्शन है वो रिटर्न में होनी चाहिए। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि मिनिस्टर आया तो ऐसे नाक चढ़ाने हैं या आगे आ गया, ऐसा वाला नहीं। वियर्डली आपको एक्ट नहीं करना है, डिसरिस्पेक्ट नहीं करनी है आपको, respectfully but maintain distance. So यहाँ पर वो भी मैंने कर दिया। सो इस तरह से आपको यहाँ पर मल्टीपल ऑप्शंस लेने पड़ेंगे, मल्टी प्रॉन्ग्ड अप्रोच लेनी पड़ेगी। ऑलराइट, जो आपने पॉइंट्स बताए थे विपासना में भेज दूंगा या जो भी भेज दूंगा वो सारे आप लिख के आ सकते हो, but that is in this point. Alright, so यहाँ पे डबल हमें वो लेनी होगी। सीसीटीवी सर्वेलेंस भी होना चाहिए, वो आप लिख सकते हो कि सीसीटीवी लगा दूंगा, बट कहाँ लगाओगे, ऑलरेडी लगे होते हैं, है ना। यहाँ पे बिबू ने लिखा I can suggest for no alcohol campaign to regain public image and trust building. Yes, that can also be suggested. Vibhu ने भी अच्छा लिखा कि सर नो अल्कोहल कैंपेन के लिए हम सजेस्ट करेंगे, uh, इसी को ब्रांड एम्बेसडर बना देंगे, and but again tourism minister है, नो अल्कोहल के लिए वो जाएगा नहीं। Alright, so we need to change minister, not to support them. कुछ शर्मा कह रहे हैं कि हम चेंज करना चाहेंगे। सर अगर आपने केस स्टडी को शुरुआत में पढ़ा हो तो आपने देखा होगा कि मिनिस्टर को सीएम भी नहीं यहाँ पे कुछ कह रहा, क्योंकि मिनिस्टर के पास लोकल एमएलए की सपोर्ट है। Alright, so that is not in my hand, that is in the hands of CM. Chief minister चाहे तो कर सकते हैं, लेकिन चीफ मिनिस्टर कुछ कर नहीं रहा, इसलिए वो ऑप्शन मैंने पहले ही बंद कर दिया। रिहेबिलिटेशन में भेजना चाहिए उनको, his better half, his better half और family member should be informed. Yes, so that is Ayush हमने कहा, ठीक है। सो ये, ये सारे के सारे हमने स्टेप्स लेने हैं, but again let me remind you कि मल्टी प्रॉन्ग्ड अप्रोच होगी, आपको यहाँ पर दो तरह से इस पूरे मैटर को लेकर चलना है। ऑलराइट, सो एक इज कि आप मैनेज करो ऑफिस फ्रंट को, दूसरा है कि आप मिनिस्टर को पर्सनली मैनेज करो ना। मिनिस्टर से ही अवेयरनेस कैंपेन के लिए मोटिवेट कर सकते हैं, definitely you can do that. मैंने ये एक आंसर में लिखा भी था, जब मैं मेंस देता था तो उस तरह का एक क्वेश्चन आया था, तो मैंने वहां पे ये लिखा भी था कि भाई जो प्रॉब्लम है उसी को पार्ट ऑफ द सोल्यूशन बना दो, राइट। सो वो मैं वहां पे भी लिखा है, तो मेरे नंबर भी मतलब मिल गए थे अच्छे खासे, right. So that is one thing that we can do, alright. So that is again a possible solution, right. Public को सपोर्ट में ला सकते हैं ना। पब्लिक में जाने का आपका पॉइंट नहीं बनता है आ, विकास जी, मुझे ऐसा लगा, क्योंकि आप अगर पब्लिक में जाते हो तो आप बहुत ज्यादा अपनी लिमिट को क्रॉस कर रहे हो, क्योंकि मिनिस्टर का पर्सनल इशू वो ज्यादा है, आप ऑफिस को तो मैनेज कर ही रहे हो ना, है ना, तो इसलिए पब्लिक में नहीं जाना चाहिए, एंड फिर उससे आपको ही ट्रांसफर कर दिया जाएगा। सर वो मिनिस्टर से ही हैबिट अगर हो तो वो नहीं सोच पाते अच्छा, क्योंकि हाँ ठीक है सर, इस किसी ने उन्हें, ठीक है, हाँ तो मतलब वो होता है कि पिला दिया तो दो गुट पिला दे साथी या बाकी मेरे पे रोड दे, वो सब चलता है ना। I want to meet this minister, minister <laughs> ठीक है, उसके लिए मिनिस्टर को सपोर्ट एंड करने, ठीक है। चलिए, सो आई होप कि आपको आज का ये आंसर समझ आया होगा। इफ येस तो give me thumbs up and likes में और शेयर कर देना उसे, एंड uh, उसके बाद फिर कल दोबारा मिलेंगे। अगर आंसर समझ आया तो give me thumbs up and फिर कल मिलते हैं। एंड अगर कोई सवाल हो तो आप पूछ सकते हो, ठीक है। अगर कोई सवाल हो तो you can ask me now only, and कोई uh, वो तो बताइए। Sir in this case Bhagwant Mann we lost international image, so what to do now? Kush Sharma, one one thing we need to understand that यहाँ पर भगवंत मान के ऊपर जो एलिगेशंस लगे हैं सीएम के ऊपर, वो सिर्फ एलिगेशंस अभी प्रूव नहीं हुआ है, ठीक है। सो, ये पॉलिटिकल गेम ज़्यादा है कि इन्होंने तो मिट्टी में मिला दिया ये वो, कोई नहीं यहाँ पर इतना केयर कर रहा क्योंकि अभी एलिगेशंस है। प्रूव होगा अगर लुफ्थांसा की तरफ से ये स्टेटमेंट आ जाता कि भाई CM was drunk and that why that is why we had to offload him, तो प्रॉब्लमेटिक था, है ना। ना तो लुफ्थांसा की तरफ से आया और ना ही गवर्नमेंट इस चीज को एक्सेप्ट कर रही है, राइट। सो इसमें सिर्फ एलिगेशंस हैं, है ना। मैं अगर यहाँ कह दूं कि कुश शर्मा तो बहुत ही ना ऐसे वैसे इनडिसिप्लिन है, इससे क्या होगा कि कुश शर्मा वाकई में इनडिसिप्लिन हो जाएगा क्या? जब तक कुश शर्मा खुद नहीं कह देता कि यार मैं इनडिसिप्लिन हूं, मुझे इसमें मजा, मजा आता है, तो तब तक प्रॉब्लमेटिक है, नहीं, आई मीन राइट। सो वो है, ठीक है। सो दैट इज देयर, ठीक है। चलिए, आई होप कि आपको आज का सेशन समझ आया होगा। आ, कल दोबारा मिलेंगे। यस, एंड पीपीटीज मैं आपको यहाँ पे भेजने वाला हूँ, ठीक है। So that PPT you can download. कहाँ पे है भाई वो? हाँ ठीक है। सो ये आप अगर Batch ज्वाइन करना चाहें तो चांद लाइव का कोड इस्तेमाल कर सकते हैं वंस अगेन, एंड पीपीटी मैं आपको यहाँ पे भेज दूंगा, और मैं आज कल वाली भी पीपीटी रहती है और वो भी मैं आपको यहाँ पर भेज दूंगा, ठीक है। What was it morally right for AAP to appoint an alcoholic as a CM? Now Rajdoot, first of all we have to maintain a distinction between personal and professional, one thing. दूसरा, how are we uh, accurate in judging that one person is alcoholic or not, right? There are no facts, there are no figures with us, and uh, कोई कोर्ट की तरफ से कन्विक्शन हुई हो इसको लेकर, या फिर कोई इस तरह से आपके पास कोई कंक्रीट प्रूफ हो, फिर आपको लगना चाहिए। बट अगर उस बंदे की छवि अच्छी है, लोग उसे वोट कर रहे हैं, आप पार्टी ने कोई खुद से अपॉइंट नहीं किया है ना, उन्होंने क्या देखा कि उन इस बंदे को सपोर्ट मिल रहा है, उन्होंने उसके अकॉर्डिंग काम किया। Alright, so it is all about public, right. Public अगर किसी को चाहे तो गिरा सकती है, पब्लिक चाहे तो उठा सकती है। पार्टी पब्लिक के अकॉर्डिंग चलती है, इस चीज को समझ के चलिए। A snake can only destroy the body but uh, uh, corrupt the soul within. Yes, तो इस तरह से आप इसको कोर्ट में लिख के आ सकते हो, राइट। ओके सर, अगर सीएम मिनिस्टर को सपोर्ट कर रहे हैं फिर हम सीनियर से कोऑर्डिनेट कैसा? नहीं, सीनियर्स मिनिस्टर को सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, सीनियर मिनिस्टर के खिलाफ एक्शन नहीं ले रहे हैं। There is a difference. Support करना is actively you are promoting him और हिज बिहेवियर, बट आप उसके खिलाफ एक्शन नहीं ले रहे हो, that does not mean you are supporting that person. Alright, support नहीं कर रहे हैं बट उन्हें यह भी नहीं लग रहा है कि हमें कोई अच्छा आदमी मिल जाए तो एक्शन ले, हम उसे रोकेंगे, ऐसा नहीं। ऑलराइट, तो आप अगर एक्शन ले रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं है।
Bye Adan Ahmed vlog, bye, thank you ना। चलिए कल मिलते हैं ladies and gentleman. I hope कि आपके सभी डाउट्स क्लियर हो गए होंगे and thank you very much and see you tomorrow. Thank you, thank you.